आज के इस वीडियो में हम लोग बहुपद का गुणनखंड ज्ञात करने के लिए सीखेंगे। यहाँ पे प्रश्न दिया कि x square plus six x plus eight का गुणनखंड ज्ञात करें। तो सबसे पहले हम लोग एक्स स्क्वायर का गुणांक और यहाँ पे जो अचर पद होता है उसको गुना कर लेते हैं। तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर का गुणांक वन है और एट यहाँ पे सी है जो आठ है, तो यानी आठ आ गया सिर्फ, ठीक है। यानी ए और सी को गुना किए तो आठ आया। अब इसका हम लोग गुणनखंड ज्ञात कर लेंगे। तो यहाँ पे दो से लगाएंगे चार दूनी आठ, फिर यहाँ पे दो से लगाएंगे दो दूनी चार, ठीक है। यानी कि आठ जो आया, जो कैसे आया है, दो गुने दो गुने दो। अब इसको हमको गुना करके आठ तो लाना है, लेकिन जोड़ करके छः लाना है, ठीक है। तो ये दोनों को एक साथ यदि हम गुना कर लेते हैं तो दो दूनी हो जाता है चार और यहाँ पे दो। तो देखिए चार में दो जोड़ते हैं तो छः आ जाता है और चार में दो से गुना करते हैं तो हमारा आठ आ जाता है, ठीक है। यानी कि इसको हम लिख लेंगे आगे कि x square plus four x plus two x plus eight. अब यहाँ पे एक्स स्क्वायर और फोर एक्स में एक्स कॉमन हो जाएगा, तो यानी कि x into x plus four, यहाँ पे टू एक्स और एट में टू कॉमन, तो यहाँ पे टू को बाहर निकालेंगे तो यहाँ पे अंदर में आ जाएगा एक्स प्लस फोर, ठीक है। अब यहाँ पे इसको हम लोग लिख लेंगे, देखिए एक्स प्लस फोर यहाँ पे भी है, एक्स प्लस फोर यहाँ पे भी है, तो यानी एक बार लिखेंगे एक्स प्लस फोर और एक बार ये जो बाहर वाला आता है दोनों को एक्स प्लस टू, यानी जो इसका गुणनखंड निकल के आया कितना आ गया एक्स प्लस फोर और एक्स प्लस टू, ठीक, यही इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसमें ध्यान देना हमको ये है कि जो जैसे मान लीजिए यहाँ पे a x square plus b x plus c के फॉर्म में ये दिया हुआ है प्रश्न ऊपर, ठीक है। तो इसका हमको निकालना है मध्य पद को तोड़ करके, तो यानी कि यहाँ पे सबसे पहले क्या करेंगे हम लोग कि ए और सी को गुना कर लेंगे, यानी एक्स स्क्वायर के गुणांक को हम लोग ए बोलेंगे, ठीक है। एक्स स्क्वायर के गुणांक को ए बोलते हैं और एक्स के गुणांक को हम लोग बी बोलते हैं, और यहाँ पे जो सी होता है जो अचर पद होता है, ठीक है, अचर पद होता है। तो यानी सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं कि एक्स स्क्वायर के गुणांक और अचर पद को गुणा कर लेते हैं, उसके बाद उसका गुणनखंड निकालते हैं, उसका दो गुणनखंड निकालते हैं, यानी इसका पहले गुणनखंड नॉर्मली निकाल लेते हैं इसका, फिर इसको दो फैक्टर ऐसा बनाते हैं जो कि जोड़ करके तो ये वाला आ जाए, मध्य पद आ जाए, या तो घटा करके, यानी जैसा सी का मतलब यहाँ पे माइनस रहता तब घटता, यहाँ पे प्लस है तो जुटता, ठीक है। तो जोड़ या घटा करके तो यहाँ पे आ जाए सिक्स एक्स, लेकिन गुना करने पे हमारा कितना आ जाए एट एक्स, एट आ जाए, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए सिक्स एक्स लाने के लिए फोर एक्स में टू एक्स को जोड़ेंगे तो कितना आ जाता है सिक्स एक्स, क्योंकि चार दो छः, और चार में दो से गुना करते हैं तो एट, और जबकि एक्स स्क्वायर से गुना करते हैं हम लोग तो एट एक्स स्क्वायर। इस प्रकार से हम लोग इसका गुणनखंड निकालते हैं।
यहाँ पे नेक्स्ट प्रश्न है कि एक्स स्क्वायर माइनस इक्कीस एक्स प्लस एक सौ आठ, इसका भी क्या निकालना है, गुणनखंड निकालना है। तो बोले थे कि सबसे पहले हमको एक्स स्क्वायर के गुणांक और अचर पद को गुणा कर लेना है। तो देखिए दोनों पे यहाँ पे सेम है, यानी कि हमको सिर्फ 108, क्योंकि 108 में एक से गुना करेंगे तो वही आएगा। अब 108 का हम लोग गुणनखंड ज्ञात कर लेंगे, ठीक है। यहाँ पे दो से लगाएंगे चौवन दूनी हो जाता है एक सौ आठ, फिर यहाँ पे दो से लगाएंगे सत्ताईस दूनी चौवन, ठीक है। फिर यहाँ पे तीन से लगाएंगे नौ तिया सत्ताईस, फिर यहाँ पे लगाएंगे हम लोग तीन से तो तीन तिया नौ, ठीक है। अब हम लोग को यहाँ पे देखना है कि यहाँ पे इक्कीस एक्स लाना है, ठीक है, जो कि प्लस यानी सी, यदि सी का मान, सी का मान यानी सी है जो ये अचर पद है जो धनात्मक हो, यदि पॉजिटिव हो, ठीक है, अचर पद यदि पॉजिटिव हो तो जो बी आएगा जो जोड़ करके आएगा, ठीक है, जोड़ना होगा, जोड़ करके आएगा, ठीक है। यदि सी है जो प्लस भी ही है यानी पॉजिटिव है तो बी का मान है जो जोड़ करके आएगा। तो जोड़ने का दो तरीका, या तो देखिए यहाँ पे या तो प्लस प्लस दोनों रहेगा या तो माइनस माइनस दोनों रहेगा, ठीक है, दो जो टुकड़ा आएगा। तो देखिए यहाँ पे माइनस माइनस यदि हम जोड़ते हैं किसी चीज़ को, प्लस प्लस जोड़ते हैं तो ये प्लस होता है, आंसर इसका क्या चीज़ में आता है, प्लस भी ई में, ठीक है, यानी प्लस भी ई और बीच में प्लस का चिन्ह है या प्लस भी ई, तो क्या चीज़ में आएगा, प्लस में। लेकिन माइनस भी और यहाँ पे प्लस है, बीच में फिर से माइनस भी, तो इसका आंसर जो आएगा माइनस भी में, ये जुटेगा ही बट यहाँ पे इसका आंसर क्या चीज़ में आता है, माइनस में आता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग ध्यान देंगे कि 108 हमको लाना है गुना करके और 21 लाना है जो कि जोड़ करके। तो यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं, दो दूनी चार, चार तिया बारह, ठीक है, यहाँ तक हम लोग गुना करते हैं तो आ गया बारह, और यहाँ से इधर से गुना कर लेते हैं तीन तिया नौ, देखते हैं बारह और नौ को जोड़ने पे क्या इक्कीस आता है, तो नौ दो ग्यारह और एक एक दो, यानी कि हाँ हमारा बारह और नौ को यदि हम जोड़ देते हैं तो इक्कीस आ जाता है, और बारह को नौ से गुना कर देते हैं तो एक सौ आठ तो आएगा ही। बट यहाँ पे हमको ध्यान देना है कि ये जोड़ेंगे कैसे कि माइनस में आए, तो हमको बारह के आगे भी माइनस लगाना होगा और नौ के आगे भी माइनस लगाना होगा, यानी इसको हम लोग बनाएंगे तो इस प्रकार बन जाएगा कि एक्स स्क्वायर माइनस बारह एक्स और माइनस नौ एक्स प्लस एक सौ आठ। देखिए यहाँ पे दोनों जगह पे माइनस इसलिए लगा क्योंकि यहाँ पे हमको जोड़ना है, ऐड करना है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग लिख लेंगे कि एक्स यहाँ पे दोनों में कॉमन हो गया, एक्स इंटू एक्स माइनस बारह, ठीक है। अब यहाँ दोनों में कॉमन हम लोग क्या निकालें, ठीक है। देखिए यहाँ पे माइनस नाइन एक्स है और यहाँ पे प्लस एक सौ आठ है, तो हम लोग यहाँ पे माइनस नौ को कॉमन लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे माइनस नौ को जैसे ही कॉमन लेंगे तो यहाँ पे एक्स है जो प्लस में हो जाएगा और यहाँ पे प्लस वाला क्या चीज़ में हो जाएगा, माइनस में, यानी कि यहाँ पे माइनस और 108 को हम लोग भागा देंगे नौ, मतलब नौ से, तो कितना बचेगा, बारह मरतबे, ठीक है।
तो देखिए यहाँ पे अब हमें ध्यान देना है कि दोनों में एक्स माइनस बारह यहाँ पे भी है, एक्स माइनस बारह यहाँ पे भी है। तो यानी एक बार लिख लेंगे कि एक्स माइनस बारह और फिर एक जो बचा उसको लिख लेंगे कि एक्स माइनस नौ, यानी इसका जो गुणनखंड दो गुणनखंड आएगा एक्स स्क्वायर माइनस इक्कीस एक्स प्लस एक सौ आठ का, एक आएगा एक्स माइनस बारह और एक आएगा एक्स माइनस नौ, ठीक है। यानी कि यही इसका ये आ जाएगा आंसर।